आज हमारे बीच में हमारे विशेश अनुरोध पर बारत यात्री का नहीं आज हमारे बीच में हैं जो लगातार पिछले दो महिने से ज्यादा लगातार पैदल चल रहे थे और पहली बार इनको हमने रिक्वेस्ट करके दिल्ली बुलाया है कि आप आएं और AICC में पतरकार दोस्तों के जवाब दें कि यातरा कैसी रही क्या रही और इससे संबंदित जो भी कोश्चन है उसके लिए हमारे बीच में दिल्ली में आये हैं AICC में इनका बहुत-बहुत स्वागत है मैं अन्रोद करूँगा कनेया कुमाजी से क्यों अपनी बात राखी थे सबसे पहले तो मैं भारत जोरो यातरा की तरफ से सारे यातरीयों की तरफ से वारत यातरी अतित्री इंटरिस्टेट यातरी और सेवा दल के जो कारे करता है हैं और वो सारे लोग जो किसी केटेगरी में नहीं है लेकिन इस यात्रा में चल रहे हैं कि यात्री के तौर पे आप सभी पतरकार साथियों का अभिनन्दन करता हूँ और आप सब लोग आज आए हैं वैसे तो पतरकारिता में कोई दिन छुट्टी का होता नहीं है लेकिन आज हमारी भी चुट्टी है संदे भी है और आप लोग जो है मेरे ख्याल से हिमाचल से भी आए होंगे तो बड़ी मुश्किल रही होगी फिर भी आप आए हैं इसके लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद और मैं बस आपसे कुछ चीजें यात्रा को लेकर के साज़ा करना चाहता हूँ बाकि आप जो भी प्रशन करेंगे उसका जवाब देंगे एक तो ये यात्रा हमारी उम्मीदों से बढ़कर अपने उद्देश्यों को पूरा करने में काम्याब होता हुआ दिख रहा है जैसे जब हम लोग साथ तारीक को इसका प्रॉपर इनॉग्रेशन हुआ उद्गाटन हुआ तो बहुत सारे सवाल थे मन में लोग आएंगे की नहीं आएंगे लोगों का रेस्पोंस क्या होगा हम लोग अपने उपर भी सवाल खरा कर रहे थे कि कैसे 25 किलो मिटर चलेंगे क्योंकि किसी को भी इस्तना चलने की आदत है नहीं और हम लोग जो है फॉरेस्ट गंप तो है नहीं कि एक बार जो है जूते का लहस बांद करके जो है दौरना शुरू किये तो दौरते रहेंगे तो ये सारे सवाल मन में थे लेकिन वो जो एक बात स्कूल में पढ़ा करते थे कि कई बार इनसान पैरों से नहीं होसलों से चलता है वो इस यात्रा में जा करके सही सावित हुआ है कैसे यात्रा के 60 से ज़्यादा दिन कट गए सच मुझ पता नहीं चला तकलीफें हुई अलग अलग तरह की तकलीफें लोगों को हुई लेकिन अब लोग जो है अपने सारे रिक संगर्सों से उपर उठ चुके हैं मतलब कभी तो ऐसा होता है कि मजाक मजाक में कि यात्रा समाप्त हो गई है और अब जो है अपने कैम्प में वापिस लोटना है लोगों को इतना चलने की आदत है कि गारी सामने हो बस सामने हो फिर भी पैदल चलने लगते हैं तो बीच में जो है एक जब छुट्टी होती है तो कई सारे लोग घर गए बहुत सारे यात्री बीच में डिपावली था तो लोग घर गए लेकिन मैं उस वक्त भी कैम्प साइड में ही था तो कुछ जो लोग घर से लोट करके आए उन्होंने एक बड़ी मज़दार कहानी सुनाई कि हम लोग जा रहे थे एक मार्केट मे तो घर वालों ने कहा कि हम लोग कार से चलते हैं तुम तो पैदल चलो अराम से 20-25 किलोमेटर तो चली लेते हो अब 20-25 किलोमेटर चलने में कोई दिक्कत नहीं है और आज भी जब मैं इस प्रेस कॉन्फरेंस के लिए आ रहा था तो मेरे कुछ दोस्तों ने कहा कि इंतजा किस बात का शुरू कर दो बारत 13 किलोमेटर है 24 अकबर रोड पहुंच जाओगे मॉर्निंग सेशन में वैसे भी तुम लोग 15 किलोमेटर चलते ही हो तो यह यात्रा मेरे ख्याल से बहुत सहज हो चुका है भारत यात्रियों के लिए भी बहुत सहज हो गया है और यह जो बा पार्टी से सीधे तोर पे जुड़े हुए हैं एक वो लोग हैं जो पार्टी से नहीं जुड़े हुए हैं लेकिन इस यात्रा से जुड़ चुके हैं और उन लोगों को देखना और उनके अनुभव के आधार पे ही कुछ चीजे मैं आप से साजा करना चाहता हूं कि जो ल आखों को पढ़ने से इतना महसूस होता है कि ऐसी यात्रा की जरूरत थी इस देश को और यही कारण है कि चाहे जितनी भी चुनोतियां रही हों यह यात्रा स्वभाविक तौर पे उन सारी चुनोतियों को एक एक करके पार करता जा रहा है कई ऐसी परिस्थितियां थी जैसे जहां गर्मी बहुत होनी थी ऐसी अपेक्षा थी कि बहुत गर्मी होगी वहां बारिश हो गई जहां लगा कि यहां पे चलना बहुत मुश्किल होगा कई सारे कथनाईयां होगी वहां पे कुछ ऐसी परिस्थितिति उत्पन हुई कि सब राह आसान हो गया तो एक बात जो कुल जमा जोर हम इस यात्रा के बारे में कह सकते हैं कि यात्रा अपने पहले पढ़ाओ को पूरी तरीके से पूरा कर चुका है और वो पहला पढ़ाओ है कि यात्री यात्रा के लिए सहज हो चुके हैं यात्रा देश के लिए सहज हो चुका मैं आपसे कोई सिकायत नहीं कर रहा हूं क्योंकि जैसे हमारा प्रोफेशन है आपका भी प्रोफेशन है और हर किसी की अपनी मजबूरी होती है लेकिन आप जानते हैं कि यातरा को जितना दिखाया जाना चाहिए जितना बताया जाना चाहिए उतना दिखाया और बताया नही पिर भी एक खास बात आप सारे लोगों ने महसूस किया होगा कि जब मोबाइल टीबी नहीं था तब भी समाज में संबाद था कम्मुनिकेशन था और सिर्फ इंसानों में ही कम्मुनिकेशन नहीं होता है पक्षियों में भी कम्मुनिकेशन होता है उनकी भी अपनी आवाजे दिखाया गया हो लेकिन इस देश के लगभग हर विक्ति को ये पता है कि यातरा हो रही है इसका मतलब हमारा इंटर्नल कम्मुनिकेशन बियोंड वाटसेप, टीबी, अखवार आज भी जिन्दा है देश की चाय के नुकड़ों पर बसों में, ट्रेनों में, खेतों में, खलिहानों में, दफ्तरों में हर जगा किसी ना किसी रूप में, किसी ना किसी दिन, सुबह या साम यह चर्चा निकल आती है कि भारत यातरा हो रही है तो भारत यातरा ने अपना पहला पड़ाओ पूरा कर लिया है, पूरे देश को पता है कि उनके सवालों को लेकर के ये यातरा हो रही है यह जो हमने कहा उनके सवाल ये भी हमारे दिमाग में जो था वो अपनी जगह पे है लेकिन यातरा के दोरान जो हमने कलक्ट किया वो जादा महधपूर्न और प्रसांगिक है उनके सवाल कहने का मतलब है कि जब महलाएं यातरा में आ करके जुड़ती हैं और मैं बार बार कह हूँ जो हमारी party worker नहीं है वो बोलती है महंगाई के बारे में कि 400 के cylinder जो हजार रुपे का हो गया है घर चलाना मुस्किल हो रहा है जो नौजवान जुरे हुए हैं आपको software engineering के पेसे से या जो है service sector से जुरे हुए हैं जिस तरह से उनकी नौकरियां कम हो गई है जौब की insecurity बढ़ी है उसके वारे में वो बात करते हैं जो इस student पढ़ रहे हैं तयारियां कर रहे हैं रास्ते में कई ऐसी private academy मिली जहां आर्मी में बहाली की training दी जाती है वहां के बच्चे बाहर निकल करके आए और बात किये जो लोग सुबह जैसे सुबह हम लोग भी walk करते हैं और आप देखेंगे इस देश में संस्कृती मौजूद है कि सरक के किनारे आपको दोड़ते हुए नوجवान मिलेंग तो वो यातरा से आकर के जुड़ते हैं और बेरोजगारी के बारे में बताते हैं किसान बरे पेमाने पे अलग-अलग इलाके के किसान अपनी अलग-अलग समस्याओं को ले करके जैसे कपास की खेती करने वाले किसान सोयाबेन की खेती करने वाले किसान वो सब आकर के अप को सर्विस सेक्टर में काम करने वाले लोग हैं या जो प्रोफेशनल्स हैं जिनके पास अल्रेडी स्किल है जिन्होंने बी एड की डिगरी कर रखी है जिन्होंने बी ए कर रखा है बेचलर आफ इंजिनिंग कर रखा है उनको किस तरीके से जॉब नहीं मिल रहा है जो आर्मी यह सारे मुद्दे जो है भारत जोरो यात्रा में, प्रॉमिनेंटली हम लोगों को पता चला है और भारत जोरो यात्रा जो एक उद्देश ले करके चला था, क्योंकि बार बार यह सवाल जो है किसे ना किसी रूप में पूछा जाता है, आज हमारे एक पत्रकार दोस्त ने फोन किया और कहा कि कितना जोरे, भारत कितना जोरे तो हम बोले कि टेलर का दुकान चलाते हैं कि आप, कि डेर मीटर जोर दिये, सारे तीन मीटर जोर दिये कितना टुटा हुआ हैं आप ये सवाल पहले खुद से पूछिए फिर पता चलेगा कि कितना जुड़ा जब यही महसूस नहीं हो रहा है कि कितना टुटा हुआ है तो क्या जोर रहे हैं ये भी पता नहीं चलेगा हमने कहा कि जब आपको ये महसूस होता है कि आपने अपनी पूरी जिन्दगी किसे एक प्रोफेशन को दिया लेकिन चैन नहीं है सुख नहीं है सांती नहीं है हर वक्त ये दिमाग पे प्रेशर रहता है कि कब नौकरी चली जाएगी तो यह जो औसुरक्षा है इस भावना को जोरना चाहते हैं ये भारत जोरोयातरा का लक्ष है जो नौजवान अपनी पढ़ाई कर रहा है उसकी जो उमीद है जो उमीद टूटती है जब बहाली नहीं निकलती है या प्रस्ण पत्र लीक हो जाता है उस टूटी हुई उमीद को जोरना इस भारत जोरोयातरा का लक्ष है जो महलाएं आ रही है उस भावनात्मक तस्वीर को आप सब लोगों ने देखा होगा कि कैसे ये ये आसान बात नहीं है कि किसी गैर मर्द के साथ उतनी सहजता से कोई महला मिले तो महलाओं को जो आज नारी सुरक्षा की इस्थिती है जिस तरीके से बलातकारियो को प्रेज किया जा रहा है ऐसी परिस्थिती में महलाओं की उस तूटी हुई उम्मीद को जोरना ये भारत जोरोयात्रा का लक्ष है और हमारा मानना है कि जितनी सहजता से ये यात्रा आगे बढ़ रही है और लोगों के मुद्दों को कलेक्ट कर रही है लोगों की आँख में देखने से ये बार बार महसूस होता है कि इस यात्रा की जरूरत थी भारत जोरोयात्रा ने अपने पहले पढ़ाओ को पूरा किया है भारत जोरोयात्रा को अपने दूसरे पढ़ाओ को भी पूरा करना है और दूसरा पढ़ाओ ये है कि हम इस देश की सरकार को इस कि उम्मीद है कि उस पड़ाव को भी हम लोग पूरा करेंगे आप सब लोग आए हमारी बात सुने इसके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया बहुत धन्यवाद बाकि आप प्रस्ण पूछेंगे तो और सारी चीजों का जवाप दिया जाएगा थैंक यू देखे ये एक बहुत ही मौजू प्रश्ण आपने पूछा है मैं इसको ऐसे कहूंगा क्योंकि पहले जब मैं लोगों से बात करता था और कहता था कि हम भारत जो यात्रा में जा रहे हैं तो राहूल जी तो हमारे निता हैं हमारे दोस्तों को भी ये भरोशा नहीं होता था कि हम लोग 25 किलो मेटर रोज पैदल चलेंगे यहां से शुरू हुई है यह पूरा कॉन्वर्सेशन जो आप सवाल पूछ रहे हैं और राहूल जी को लेकर के तो पता नहीं क्या क्या कहा गया है क्या क्या कहा गया है एक पत्रकार ने हमको कहा कि इस यात्रा से राहूल जी की छबी सुधरेगी हमने कहा कि आप गलत तरीके से बात को रख रहे हैं राहुल जी की छबी सुधरेगी नहीं, राहुल जी की जो actual reality है ना, उनकी जो वास्तविक्ता है वो देश को आगे दिखेगा, वैसे ही जैसे कहते हैं ना, कि हाथ कंगन को RC क्या, परहे लिखे को फार्सी क्या, परत्यक्ष को प्रमान की जरूरत नहीं होती है, वाटसेप पे जो मेसेज आया है, या टीवी डिवेटों में जो खड़ा करने का एक चरितर और एक छबी खड़ा करने की जो कोशिश की गई है, उसको जनता अपने आँखों से देख करके समाप्त कर लेगी, अब उसके पास उसका first hand information होगा, जो उसने अपनी आँखों से दे चुट्टी मनाने चले जाएंगे, चुट्टी होगी तो डिल्ली आजाएंगे, अरे कैसी बातें करते हो, कंटेनर में थोड़ी रहेंगे, कैसी बातें करते हो, 25 किलो मेटर पे दल थोड़ी चलेंगे, यह सारी चीजें समाप्त हो गईंगे, और हम कहते हैं कि उनकी छबी बिगारने के लिए करोरों रूपिया खर्च करना पड़ा उनकी जो बास्तविक्ता है ना उसके लिए सिर्फ उनको रोड पे निकल करके पैदल चलना पड़ा कितना फर्क है बस आपको जनता के बीच में आप गए और आपको ले करके जितनी कोशिशें थी उस सब पे जो है पानी फिड़ गया और आज वही लोग मैं आपको यह कहना चाहता हूं कि जो हमको सवाल पूछते थे ना कि चलोगे कि नहीं चलोगे राहुल जी को ले करके तो उनके सारे सवाल अपने आप समाप्त हो गए हैं और इतनी मारमिक तस्वीरें आती हैं बच्चों के साथ महिलाओं के साथ बुढ़ों के साथ और इस देश के वो लोग जो महसूस करते हैं कि उनकी उमीदें टूट रही हैं चाहे हो किसान हो, नौजवान हो, महिलाएं हो, चाहे इस देश की civil society हो, retired judge हो, film में काम करने वाले लोग हो, पत्रकार हो, लेखक हो, साहितकार हो, और चाहे वो family जिनके परिवार से किसी ना किसी की सहाधत हुई है। चाहे वोग हो, आप जानते हैं कि करनाटक में गौरी लंकेश जी का परिवार आया, तेलंगाना में रोहित बिमुला जी का परिवार आया, और आने वाले समय में भी वो सारे लोग जिनको लगता है कि उनके साथ अन्याय हुआ है, न्याय की उस उम्मीद के लिए वो लोग इ आतरा में सामिल हो रहे हैं, तो ये जो प्रशन आपने पूछा कि राहुल जी का कद बड़ा होगा, मैं समझता हूँ कि एक बात कही जाती है न कि बरे बराई ना करे, बरे न बोले बोल, रहिमन हिरा कब कहे, लाख टका ममोल, ये उनका कद बड़ा होगा, छोटा होगा, य उनकी जो रालिटी है, उनको लेकर के जो जूट, एक जूट का जो है बातावरन, एक आवरन जो खड़ा गया गया ए, वो अपने आप जो है धरा साही हो गया है, वो सारी चीजें कि सीरियस नहीं है, विदेश चले जाएंगे, चुट्टी पे चले जाएंगे, कंसिस्टें वो सारे सवाल जो हैं वो निराधार सावित हुए हैं तेके महंगाई और बेरुजगारी ये दो ऐसे सवाल थे जो हर जगह मतलब आप यूं समझ लीजिए कि जैसे हम करनाटक में हैं तो वहां एक समुझ जो है वो उन राजियों से आया जहां हमारी यात्रा नहीं जा रही है तो वो परतिनिधित भी जो है जो डेलिगेशन था वो भी यही सवाल उठा रहा था और महेंगाई को ले करके across the board सारे लोगों ने जो है सवाल यह दो मुद्ध भुद प्रोमिनेंट हैं इसके अलाबे साउथ में हमने देखा कि एक और सवाल जो कि अब हम जब महरास्त्रा आ गये हैं तो यह सवाल अब नहीं है लेकिन साउथ में कहीं न कहीं यह सवाल बार बार आ रहा था फेडरलिजम का कुष्चन साउत में इस सवाल को भी बहुत सारे लोगोंने आकर के उठाया कि हमारे साथ जो है कहीं न कहीं सेंटर जो है वो पूरी तरीके से नयाई नहीं करता है यह जो पॉलिटिकल डिलीगेशन होता था उसमें कई लोगों ने सवाल उठाये जो मुझे लगता है कि अलग सवाल है बाकी जो कोमन, दो सबसे कोमन मुद्दा अगर आप कहेंगे तो वो महंगाई और बिरुजगारी का सवाल फिर specific समुदाई के कई सवाल आए जैसे किसानों के सवाल, महिलाओं के सवाल और जो specific चीजों की तयारी करते हैं बीड किये हुए जो लोग ट्रेंड टीचर हैं वो कई राजियों में मिले कि उनकी बहाली नहीं हुई कई जगा संविदा कर्मियों का ग्रूप आकर के मिला कि कॉन्ट्रेक्ट पे काम करने की क्या परिशानी होती है खास करके lockdown के बाद ये realize हुआ है कि अचानक से management call करता है और कहता है कि आपकल से आप नोकरी पे मत आईए तो उसकी पूरी की पूरी जिंदगी जो है वो अंधकार में चली जाती है उसने EMI पे अपना जो है washing machine से ले करके कार से ले करके घर तक ले रखा है तो वो फिर EMI कैसे भरेगा और आत्म हत्या एक बहुत ही दुखद परिस्थिती हमारे देश में पैदा कर रहा है कि किसानों की आत्म हत्या से मामला अब जबानों की आत्म हत्या तक पहुँच गई है बेरुजगारी के कारण भी जो है लोग आत्म हत्या करना शुरू कर दिया है कोरोना के दोरान लोगों को फैसिलिटीज नहीं मिले अक्सिजन नहीं मिला, बेड नहीं मिला, मुआबजा नहीं मिला ये सवाल भी कई सारे लोग आकर के बताएं अब देखिए एक तो मैं बार बार कह रहा हूं और हमारे सारे सीनियर भी कह रहे हैं कि इस यात्रा का उद्देश राजनितिक भी है सिर्फ राजनितिक ही नहीं है ये बात ना हम लोग बार बार इसको किलियर कर रहे हैं कि अगर हम इस यात्रा को सिर्फ राजनितिक ही मानेंगे तो राजनितिक बात भी जो है उसमें सारे डाइमेंसन कवर नहीं होते हैं सिर्फ चुनाओ की बात होती है बाकि सारे और जो डाइमेंसन हैं उसको छोड़ दिये जाते हैं हमारी नीती सुरू में जो थी सबसे पहले जहां से यात्रा शुरू हुई कि लोग परेशान हैं, लोगों के अंदर गुसा है, लोगों के भीतर डर पैदा किया जा रहा है, नफरत पैदा किया जा रहा है इस से देश जो है भावनात्मक रूप से कमजोर होगा और कोई भी देश जब हावनात्मक रूप से कमजोर होता है जब वो आपस में united नहीं होते हैं तो बाकी सारी progress की बात जो है वो पीछे चली जाती है और जो हम लोग सवाल उठा रहे हैं एक मजबूत विबक्ष के तौर पे जो हमारी responsibility है वो भी लोगों तक नहीं पहुच पा रही है कि हम उनके लिए लड़ रहे हैं तो जब आपके current communication के tools काम नहीं कर रहे हो तो कहते हैं न back to basics, back to classic और ये back to basic या back to classic जो है हम कहते हैं कि ये एक गांधियन method है कि गांधी जी दांडी यात्रा पे चले या जो है इस देश में कई बार यात्राइं की गई तो उसमें मुख सवाल ये था कि हम लोगों के बीच जाएंगे हम उनके सवालों को ले करके लर रहे हैं उनको ये भरोसा होगा और हम अपनी सुनाएंगे नहीं उनकी सुनेंगे वहां से जब हम लोग ये यात्रा को शुरू किये तो पॉलिटिकल स्टेटजी एक मात्र था जन को तंत्र से जोड करके रखना जन और तंत्र जो है वो अलग न हो जाए तंत्र जो है वो जन पे हावी न हो जाए सिर्फ इतनी सी बात थी इसी लिए हम उन राज्यों में भी गए जिन राज्यों में हम कहीं न कहीं सरकार चलाने में सहीयोगी है जैसे तमिलनाडू वहां सरकार चलाने में हम सहीयोगी है हम वहां भी गए क्योंकि मुद्दे जो हैं वो कस्मीर से लेकर के कन्या कुमारी तक कुछ common है चाहे हमारी सरकार हो या किसी और की सरकार हो तो primary task ये था कि उन issues को ले करके लोगों के बीच में जाना उनकी बातों को सुनना South से North की तरफ जब हम बढ़ रहे हैं तो कुछ मुद्दे ऐसे हैं जो पूरी तरह से बदल गए जैसे मैंने आपको कहा कि South में फेडरलिजम का question था लेकिन जब हम North की तरफ आ रहे हैं तो इस सवाल को अब कोई उठा नहीं रहा है लेकिन जो बाकी सवाल हैं वो agitives हैं जैसे महंगाई का सवाल बेरुजगारी का सवाल किसानों को उनके फसन के दाम नहीं मिलने का सवाल नारी सुरक्षा का सवाल ये बिलकुल common सवाल हैं जो हर जगा मिलते जा रहे हैं अब ये सवाल कैसे हल होंगे इनको पूरा कैसे किया जाएगा उस पे हम लोग एक बात कर रहे हैं कि अगर हम इस नीती को बदल दें कि आप टेक्स ले रहे हैं देश के लोगों का और बेल आउट कर रहे हैं आपने दोस्तों का नारा लगा रहे हैं देश का खजाना भर रहे हैं दोस्त का इस नीती को अगर बदल दिया जाए तो बरे पैमाने पे रोजगार क्रियेट किया जा सकता है और महेंगाई का भी जहां तक सवाल है कि सरकार अगर अपनी भूमी का नहीं निभाएगी तो सुभाविक रूप से पूरी तरह से अगर आप मार्केट के भरोसे हर चीज छोड़ देंगे तो जनता का दाई तो कौन उठाएगा और फिर जनता का दाई तो सरकार न उठाए तो सरकार का दाई तो जनता क्यों उठाए अगर आप हमारे टेक्स के पैसे से मुझे सिक्षा नहीं देंगे तो हमारे टेक्स के पैसे से जो आप सारे 8000 करोड का प्लेन क्यों खरीदेंगे अब आप ये देखिए कि LIC में देश के आम लोगों का पैसा जमा है LIC का सबसे ज़्यादा शेयर जो है वा अदानी जी के पास है तो हमारा पैसा ले करके आप अमीर हो रहे हैं और हमारे पास ना जॉब की गारेंटी है ना हमारे पैसे की गारेंटी है ना जो है हम जो हमारी जरूरत की चीजें हैं उसको हम एक्सेस कर पा रहे हैं रोज महंगाई बढ़ रही है तो ये चीजें हम लोगों को समझ में आ रही है तो उसमें ये समझ में आता है कि North से लगर के South तक political mobilization किया जा सकता है अगर हम social diversity को intact रखें और जो division create किया जा रहा है on the basis of identity उस political challenge को अगर हम लोग meet कर सकें देखिए एक तो नरेंदर मोदी जी बहुत कुछ कहते हैं आज कल जो है हम लोग उन चीजों पर जा नहीं रहे हैं लेकिन भारत जोरो यातरा से ये सवाल अलग है लेकिन मैं भारत जोरो यातरा से जोड़ करके इस सवाल का जवाब आपको देता हूँ बारत जोरो यातरा को लेकर के आप में से एक साथी ने सवाल किया कि राहुल जी की छबी पे लोगों का क्या नजरिया है तो हमने यही कहा न कि उनकी जो बास्तविक्ता थी वो बास्तविक्ता भी लोगों को नहीं मालूम था मुदी जी का जो जूट है न वो भी लोगों को मालूम है मसलन बीजेपी के प्रेसिडेंट ने कहा हिमाचल चुनाव के दोरान कि प्रधान मंत्री जी फोन करके युक्रेन युद्ध रुकवा दिये एक बागी विधायक तो प्रधान मंत्री के फोन से बैठ नहीं रहा है मंत्री जी हमेशा जूट का इस्तेमाल करते हैं देश के बेसिक इसूज को डाइवर्ट करने के लिए विपक्षी उनको गाली दे रहा है क्या फरक परता है देश की जनता उनको वोट दे रही है न एक बार नहीं दो बार वोट दी है न तो देश की जनता से जो उन्होंने वादा किया था, उस वादे का क्या हुआ, ये जवाब उनको देना चाहिए, दो किलो गाली मिल रहा है, ये इंपोर्टेंट नहीं है, इस देश में गांधी को गोली मिली है, और उसी से मिली है, जिसका तस्वीर आप अपने जो है, दफतर में लगाते हैं, नफरत से और जो है आप नफरत फैलाते हैं नफरत फैलाने वालों को आप फॉलो करते हैं नफरत फैलाने वालों को आप प्रमोट करते हैं और फिर जो है विक्टिम काड भी खेल रहे हैं गोली मिली है इस देश में गांधी को और जो गोली मारने की बात करने वाले लोग हैं जिनके पिताजी नेता थे उनको मंच पे बिठा करके बगल में परिवारवाद पे भाशन देते हैं इसको कहते हैं कथनी और करनी में फर्क होना ये सब बेकार की बाते हैं सहाब देश की जनता ने प्रधान मंतरी जी को मेंडेट दिया है और प्रधान मंतरी जी ने देश की जनता से जो वादा किया था उसको पूरा नहीं किया है ये देश का सवाल है और हम जब देश घूम रहे हैं तो यही सवाल हमारे सामने आ रहा है कि देश महेंगाई से परेशान है देश बेरुजगारी से परेशान है किसानों को उनके फसल का दाम नहीं मिल रहा है महिलाएं वह सुरक्षित महसूस कर रही है, पहचान के आधार पे इंसान को लड़ाया जा रहा है, नफरत फैलाया जा रहा है, अगर देश भावनात्मक रूप से कमजोर होगा, भावनात्मक रूप से अगर देश इकठा नहीं रहेगा, तो देश की प्रगती में बाधा होगी, अगर देखिए, मेरा मानना है कि लोक तंत्र में किसी भी व्यक्ती का क्या मुस्तक्बिल होगा, ये जनता तै करती है, किसी भी समुह का दल का क्या मुस्तक्बिल होगा, ये जनता तै करती है, लेकिन हम आपसे यही आग्रह करेंगे सर कि तिल को तार ना बनाया जाए गुजरात के लोगों की भी वही समस्याएं हैं जो समस्या हमको भारत जोरो यात्रा में तमिलाडू से लेकर के केरल करनाटक आंधरपरदेश तेलंगना होते हुए महारास्त पहुचे हैं और पता चला है गुजरात के किसान भी परेशान हैं गुजरात के नौजवानों को भी रौकरी नहीं मिल रही है गुजरात के व्यापारी भी जो है जीस्टी और नोटबंदी से परेशान हुए हैं उनके जो है उद्योग धंधों को नुक्सान हुआ है मेरा आपसे यही गुजरिस रहेगा कि देश के लोगों के जो बुनियादी सवाल हैं इस देश का राजनितिक बिमर्स उसी के एर्दगिर्द होना चाहिए देखिए एक बात ना एक सेंग है अंग्रेजी में don't defend undefendable मुझे यह मालूम नहीं है लेकिन मैं बिना मालूम किये हुए यह बात पूरे आतम भिश्वास से कह सकता हूँ कि अगर मेरे दौरा कभी भी कोई गलत बात कही जायेगी बिना इफ बट के माफी मंगोंगा गलत गलत होता है लेकिन वो कहें हैं कि नहीं कहें हैं इसकी जानकारी मुझे नहीं है मैं बस इतना कहना चाहता हूँ कि गलत सबके लिए गलत है हम पधानमंत्री जी नहीं है कि भरस्टाचारी होगा जो वेक्ति कॉंग्रेस में रहते हुए और वही बताएंगे कि वो वेक्ति भरस्टाचारी है अगले दिन उसको बीजेपी में सामिल कड़ा करके उसको सदाचारी बोलना शुरू कर देंगे हमारा सवाल जो है authenticity पे है कि किसी वेक्ति को आप रस्टाचारी कहते हैं अगले ही मिनट जिसे आपको मैं याद दिला दूँ एक सपागे नेता थे उनके बारे में बीजेपी क्या क्या कहती थी फिर वो बीजेपी में सामिल हो गए या कॉंग्रेस के ही नेता आपने गुजराद की ही बात की तो नेतिक्ता की का जो आधार होता है वो एक होता है ऐसा नहीं हो सकता है कि हम आपके लिए नेतिक्ता का आधार कुछ और रखें चुकि आप सामने बैठें हैं और हम यहां थोरा उंची जगह बैठें हैं तो हमारे लिए नेतिक्ता का आधार कुछ और होगा गलत गलत होता है कोई भी नेता बोले यह कारी करता उसको don't defend undefendable ने मैं सिकायत नहीं किया था कोई अभी आख में अभी अपर सक करता है इसना कि अजय से सथाई आख में सब्सक्राइब इस प्रफ्रेशा के लिए अगर आपको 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 रहे हैं आप अगरों परोगों तक एक दर्सेयों आपको पहुंदा आपको नुद्टाराइए आपका आपका सुझा अच्छा है लेकिन मैं बस इतना कहूंगा कि आप हमारे लिए महतपूर्ण हैं चाहे जो मजबूरी हो मीडिया लोकतंत्र की एक जरूरत है लोकतंत्र का एक पिलर है और सिकभा सिकायत अपनी जगह पे होता है और यह होता है विपक्ष में जब लोग हो लेकिन जो है हम आपके भी चाहें आपसे बात करने के लिए जहां तक हमारे नेता रहूल जी का सवाल है तो आप जानते हैं कि जो है मीडिया से जी चुराने वाले नहीं है और लिखे हुए सवाल का इंटर्व्यू भी नहीं देते हैं और कोई ऐसा इस्टेट नहीं है जहा सभी पूचिये प्रदान मंत्री जी ने आज तक एक भी प्रस कंफरेंस नहीं किया है थैंक यू थैंक यू वरी मच्छ